हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग जावा का और एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं। मतलब जावा के प्रोग्रामिंग के ऊपर ही फ़ंक्शन देकर ही हम लोग और एक प्रॉब्लम सॉल्व यहाँ पर करेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या क्या है, एक बार वो हम लोग पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन है मेरा write a program to input a number using a function Armstrong मतलब हम लोग को आर्मस्ट्रॉन्ग नाम का एक फ़ंक्शन यूज़ करना पड़ेगा, जिसके अंदर एक पैरामीटर है int n to accept the number एक नंबर यूज़र से लेना पड़ेगा। द फ़ंक्शन रिटर्न वन वो जो फ़ंक्शन है, वो फ़ंक्शन वन रिटर्न करेगा। If the number is Armstrong अगर मेरा जो नंबर यूज़र देगा, वो अगर आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर होगा, तब जाके वो जो फ़ंक्शन है मतलब आर्मस्ट्रॉन्ग नाम का जो फ़ंक्शन है, वो वन रिटर्न करेगा। अदरवाइज़ रिटर्न ज़ीरो अदरवाइज़ अगर वो आर्मस्ट्रॉन्ग नहीं होगा तो वो ज़ीरो रिटर्न करेगा। तो नीचे एक एग्जांपल दे दिया गया है, अगर सैंपल इनपुट होगा मेरा 153 तो सैंपल आउटपुट है ये आर्मस्ट्रॉन्ग का लॉजिक है। One cube plus five cube plus three cube, one cube का मतलब होता है वन, फाइव क्यूब का मतलब होता है वन ट्वेंटी फाइव और थ्री क्यूब का मतलब होता है ट्वेंटी सेवन। इन तीनों का अगर मैं ऐड करूँगा तो मेरा रिज़ल्ट आएगा वन फिफ्टी थ्री। तो वन फिफ्टी थ्री एक मेरा आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर है। तो ये है मेरा क्वेश्चन। अब चलिए देख लेते हैं इसका सॉल्यूशन कैसे हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे। हाँ तो अब यहाँ पर मेरा प्रोग्राम स्टार्ट होता है। सबसे पहले मैंने क्या किया, import java dot I O dot star, मतलब एक पैकेज को मैंने यहाँ पर इंपोर्ट कर दिया। उसके बाद क्लास एम एन ओ नाम का एक मेरे पास एक क्लास है और उस क्लास के अंदर मेरा एक फ़ंक्शन है, फ़ंक्शन का नाम है मेरा आर्मस्ट्रॉन्ग और ये जो फ़ंक्शन है इसमें एक पैरामीटर है इंट एन। इसके अंदर जाके आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर का जो लॉजिक होता है उस लॉजिक को मैंने यहाँ पर इंप्लीमेंट कर दिया। A इक्वल टू एक इंट मैंने ए ले लिया, एस इक्वल टू मैंने ज़ीरो ले लिया और पी इक्वल टू एन का मतलब है यूज़र जो एन का वैल्यू देगा वो मेरा पी में आके स्टोर हो जाएगा। उसके बाद एक वाइल लूप चल रहा है, लूप के अंदर ये जो मेरा है ये पूरा आर्मस्ट्रॉन्ग का लॉजिक है। तो एन का वैल्यू जो है वो चेंज हो जा रहा है लूप के अंदर। तो सही से देखना, लूप के अंदर मेरा जो एन का वैल्यू है वो मेरा चेंज हो जाएगा लूप के अंदर, इसीलिए एन का जो ओरिजिनल नंबर है वो मुझे चाहिए, इसलिए मैंने उस एन को पी में स्टोर करके रख दिया था। इसलिए इसके बाद जब मेरा ये लूप खत्म होने के बाद जब मैं लूप से बाहर जाऊँगा तो वहाँ पर देखिए इंट इफ, वहाँ पर एक कंडीशन चेक हो रहा है, if p equal to equal to क्या एस है, अगर p equal to equal to s होगा तो रिटर्न वन होगा और अगर नहीं होगा तो रिटर्न ज़ीरो होगा, क्योंकि ये जो मेरा प्रोग्राम है उसके रिकमेंडेशन के हिसाब से ये मुझे इंप्लीमेंट करना पड़ा।
अब बात यहाँ पर यह आता है कि मैंने यहाँ पर रिटर्न वन और रिटर्न ज़ीरो क्यों किया, क्योंकि एक बार हम लोग क्वेश्चन में चले जाते हैं तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में ही लिखा हुआ है कि अगर यूजर जो नंबर देगा वो अगर आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर होगा तो रिटर्न वन करेगा और अगर नहीं होगा तो रिटर्न ज़ीरो करेगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर फाइनली एस का वैल्यू मतलब एस जो है उसमें फाइनली रिजल्ट आके स्टोर होगा और पी में क्या था मेरा, पी में एन का जो वैल्यू था, इनिशियल जो एन का वैल्यू था वो पी में स्टोर हो रहा था मेरा। तो अगर पी और एस दोनों का वैल्यू अगर मेरा सेम हो जाएगा तब जाकर मैं रिटर्न वन कर दूँगा, क्योंकि वन रिटर्न करने का मतलब है कि वो जो नंबर यूजर ने इनपुट किया था वो मेरा आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर है, और अगर यूजर जीरो रिटर्न करेगा तो वो मेरा आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर नहीं है। इसीलिए यहाँ पर रिटर्न हो रहा है, इसलिए मेरा जो फंक्शन है उस फंक्शन का रिटर्न टाइप देखिए इंटीजर है, मतलब मैंने इंट आर्मस्ट्रॉन्ग लिखा। अगर मैं यहाँ पर वॉइड लिखता तो ये जो रिटर्न वन और रिटर्न जीरो है, मतलब जो रिटर्न हो रहा है यहाँ पर वो मैं नहीं कर पाता। वॉइड में कुछ भी रिटर्न नहीं होता है क्योंकि वॉइड का मतलब होता है नल, और इंट है इसलिए मैं इसको कुछ रिटर्न करूँगा। अब यहाँ पर मैंने इंट क्यों दिया, क्योंकि क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि फंक्शन नेम है मेरा Armstrong to accept the number, एक नंबर को एक्सेप्ट करेगा। The function, the function return one, function one return करेगा। ये वन क्या है, वन एक इंटीजर नंबर है, तो इसका मतलब क्या हो गया, फंक्शन का जो रिटर्न टाइप होगा वो मेरा इंटीजर टाइप ही होना पड़ेगा, तब जाके ये कुछ रिटर्न कर सकता है। ओके, तो इसी के बेसिस से ये जो फंक्शन है वो मैंने यहाँ पर इंप्लीमेंट कर दिया। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, अब एक मेन लिखना पड़ेगा और मेन के थ्रू से ये जो आर्मस्ट्रॉन्ग फंक्शन है उसको कॉल करना पड़ेगा। पर एक चीज यहाँ पर याद रखना और एक जरूरी है, वो यही है कि अगर मेरा नंबर जो है वो आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर होगा तो वन रिटर्न करेगा और अगर नहीं होगा तो जीरो रिटर्न करेगा। आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर का ये लॉजिक है, ये मैं और नहीं समझा रहा हूं, ये तो आप लोगों को शायद मालूम ही है ये कैसे काम होता है, इसलिए मैं इसके अंदर और नहीं जा रहा हूं। और A into A into A इसलिए किया क्योंकि ये आर्मस्ट्रॉन्ग का लॉजिक ही था। यहाँ पर देखिए मैंने लिख दिया था 153 अगर यूजर इनपुट करेगा तो वन का क्यूब, फाइव का क्यूब और थ्री का क्यूब का सम करने के बाद जो रिजल्ट आएगा वो अगर यूजर ने जो इनपुट दिया वही अगर आ गया तब जाके हम उसको आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर बोल सकते हैं। तो जो क्वेश्चन का रिक्वायरमेंट था उसके हिसाब से मैंने यहाँ पर पूरा इंप्लीमेंट कर लिया है। अब क्या करना है, अब मेन फंक्शन के थ्रू से ये जो आर्मस्ट्रॉन्ग फंक्शन है उसको हम लोगों को कॉल करना पड़ेगा। तो अब ये है मेरा और एक दूसरा क्लास, क्लास का नाम है मेरा पी क्यू आर। उसके अंदर मैंने एक मेन फंक्शन को इंप्लीमेंट किया, public static void main string arg throws IO exception. IO exception में आई ओ ई कैपिटल लेटर में होता है, X C E P T I O N exception small letter में होता है। हमको क्या करना है, एम एन ओ क्लास के अंदर जो लास्ट क्लास था, मतलब जिसके अंदर मैंने आर्मस्ट्रॉन्ग फंक्शन को इंप्लीमेंट किया था, उसका, उस क्लास का नाम था एम एन ओ।
एम एन ओ क्लास के अंदर जो फ़ंक्शन है उसको अब हम लोग को कॉल करना पड़ेगा। तो उसके लिए मैंने क्या किया एम एन ओ क्लास का एक ऑब्जेक्ट डिफाइन किया R equal to new M N O bracket open bracket close मतलब ये हो गया एम एन ओ क्लास का एक ऑब्जेक्ट डिफाइन करने का टेक्निक उसके बाद बफर रीडर क्योंकि यूज़र से मुझे इनपुट लेना पड़ेगा, इसलिए बफर रीडर मैंने यूज़ किया। Buffer reader B R equal to new buffer reader new input stream reader system dot in उसके बाद इंट एन और एम को मैंने यहाँ पर डिफाइन किया। System dot out dot print मैंने यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म पे लिखा, तो आप लोगों को भी शॉर्ट फॉर्म में लिखना पड़ेगा, ऐसा कोई मतलब नहीं है, आप लोग पूरा ही लिखना। उसके बाद n equal to integer dot parse int B R dot read line करके यूज़र ने एक इनपुट दे दिया जो एन में आकर स्टोर हो गया है मेरा। अब यहाँ पर देखिए आर डॉट आर्मस्ट्रॉन्ग आर क्या है? आर है मेरा एम एन ओ क्लास का एक ऑब्जेक्ट है मेरा आर तो आर डॉट आर्मस्ट्रॉन्ग का मतलब है कि मैंने आर्मस्ट्रॉन्ग फ़ंक्शन को कॉल कर दिया और पैरामीटर के थ्रू से मैंने किसको भेजा? एन को भेजा। एन क्या है? एन यूज़र ने जो इनपुट देगा मतलब यूज़र अगर 153 देगा तो एन का वैल्यू हो चुका है मेरा 153 तो आर डॉट आर्मस्ट्रॉन्ग 153 को मैंने यहाँ से कॉल कर दिया। ये कॉल करने का मतलब क्या है? वो एम एन ओ क्लास के अंदर जो आर्मस्ट्रॉन्ग फ़ंक्शन है, उस फ़ंक्शन में अब मैं डायरेक्ट चला जाऊँगा। और वो जो फ़ंक्शन था मतलब आर्मस्ट्रॉन्ग जो फ़ंक्शन था, वो फाइनली क्या रिटर्न करेगा? वन या ज़ीरो रिटर्न करेगा। अगर मैच होगा मतलब यूज़र जो नंबर देगा, वो आर्मस्ट्रॉन्ग का लॉजिक अप्लाई करने के बाद अगर वही नंबर फिर से रिटर्न आ गया तो वो जो फ़ंक्शन है मतलब आर्मस्ट्रॉन्ग जो फ़ंक्शन है, वो वन रिटर्न करेगा। और वो वन कौन पकड़ लेगा? वो वन यहाँ पर एम पकड़ लेगा। क्योंकि मैंने यहाँ पर एम इक्वल टू लिख दिया तो वहाँ से जो रिज़ल्ट रिटर्न होगा, वो एम में आकर स्टोर हो जाएगा। ओके अब यहाँ पर चेक हो रहा है M equal to equal to अगर वन होगा एम का वैल्यू अगर वन होगा तो system dot out dot print Armstrong number और अगर नहीं होगा मतलब एम का वैल्यू अगर वहाँ से ज़ीरो रिटर्न करेगा तो ज़ीरो इक्वल टू वन नहीं है कंडीशन फॉल्स तो एल्स में आ जाएँगे तो यहाँ पर प्रिंट होगा मेरा not Armstrong number system dot out dot print not Armstrong number और फाइनली जो दो ब्रैकेट ऊपर में ओपन हुआ था, ये दो ब्रैकेट यहाँ पर क्लोज हो गया। एक है मेरा क्लास पी क्यू आर का ब्रैकेट और दूसरा है मेरा मेन जो मेथड था या फिर जो फ़ंक्शन था उसका ब्रैकेट दो ब्रैकेट यहाँ पर क्लोज हो गया। तो ये हो गया आपका आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर का एक प्रोग्राम यूजिंग फ़ंक्शन से कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है। तो फ्रेंड्स ये जो टॉपिक है वो यहीं पर खत्म होता है। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को, साथ ही साथ बेल बटन को भी प्रेस कर देना, क्योंकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा उसको नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुँच जाए। Thank you friends.